सब्स्क्राइब कीजिए हमारे यूट चैनल को और दबाइए बैल आइकन तकि आप आसके हमारी आने लालेगी प्लोग असानी से चली दोस्तों अब हम बात करते हैं संचार के परकार के बारे में यानी कि ठाइप आफ कम्युकेशन के बारे में कहते हैं अंत्रव्यक्तिकत संचार कहते हैं अगला इंट्रापर्शनल कम्मिकेशन इन सभी के बारे हम डिटेल से जानेंगे ठीक और उसके बाद में ग्रूप कम्मिकेशन उसके बाद में मास्कमिकेशन यह संख्या के अधार पर है अब देखे सबसे पहला है अमारा इंटराइड रख में इंटराई इसके निंदर क्या होता है दोस्तोझ जव्यक्ति-खुद से संचार करें यानिकी अपने आप से बाते करना क्या कहलाता इंटरफ परिशनल कम्यूंकेशन कहलाता है यहां पे आप taper इंदी में भी ये पढ़ सकते हैं इसमें पूरी जानकरी दी हुई है यानि कि जब व्यक्तिक खुद से संचार करता है यानि कि जब हम सपने वगरा लेते तो उसे हम क्या कहते हैं इंट्रापर्सनल कम्यूकेशन कहते हैं और आगे देखते दोस्तों यहां पर आप इसकी जब दो लोग आपस में भावना विचैरों का आदान परताण करते तो उसे अंत्रव्यक्तिक संचार कहते यह आमने सामने होता है यह दो तरफा two-way communication होता है दोस्तों यह आपको ध्यान की बाते वह आप पढ़ सकते हैं बिलकुल असान है दोस्तों इसमें कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है आप पढ़ना और वैसे वी आपको साहिद समझ में आ रहा होगा जिस तरीके से मैं समझा रहा हूं और यहां पर देखी इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इसमें फ सारे चीजें हम पूछ सकते हैं तो इसमें काफी तरह की इनकी विशेष्टा दी आप सभी पढ़ लेना क्यूंकि दोस्तों मैं अगर सभी चीजें आपको पढ़के बताने लग गया तो यह वीडियो बहुत ज्याता लंबी बन जाएगी तो इसे हम थोड़ा स्किप करके च उसे हम क्या कहते हैं ग्रूप कम्यूकेशन कहते हैं जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है ग्रूप अब देखिए यहां पे आपको ध्यान में रखने की जोड़ता कि ग्रूप के अंदर 500 लोग नहीं हो सकते ग्रूप के अंदर कितने होंगे पांस होंगे दस लोग होंगे ज् अभी अपनी इच्छावे सामर्थ केंसार सहयोग करते हैं अब जिसको जितनी बोलने की इच्छा वो उतना बोल सकता है कोई किसी वी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती सद्दस्यों के बीच सामान रूप से विच्यार भावनाओं का अधान परदान होता है संचारक और प्रा पूँद से जल्द सवाधान होने की संभावना बनी रहती है और आगे दोस्तों हमारे पास जन संचार यानि की मास कमनीकेशन अब देखें मास कमनीकेशन दो सब दो से मिलकर बना हो है जन पलस में संचा जन का अर्थ होता है भीड यानि की बहुत ज्यादा लोगों के उसे हम क्या कहते हैं जन कहते हैं भीड कहते हैं समू संचार का विरत रूप है जन संचार अब देखें जो समू संचार होता है उसका जो बड़ा लिवल होता है उसे हम कहते हैं जन संचार कहते हैं यानि कि मास कम्यूकेशन कहते हैं अब देहें मास्कम्निकेशन जैसे की टीवी पे कोई सीरियल चल रहा उस सीरियल को हजारों लोग एक साथ देख रहे तो वो क्या हो गया मास्कम्निकेशन हो गया कोई रैली है रैली के अंदर हजारों लोग बैठके किसी ने था कि बात सुन रहे तो वो क्या हो गया वो हो गय है आज वही बात आगी ना जैसे कि टीवी पर हम इंटर्वी देख रहें कोई कहीं पर बैठा है कोई कहीं पर बैठा है तो यह कोई जरूरी नहीं है कि एक साथ बैठे हो सभी के सभी लोग और जैसे कि वह हमारा गुरूप communication होता है group communication के अंदर सभी लोग 10-15 लोग एकठे बैठते हैं लेकिन mass communication के अदर एकठे नहीं बैठते हैं अब यहाँ पे जन संचार की कुछ विशेशताई भी हम देख लेते हैं विशाल भू भाग में रहने वाले प्रापत के साथ एक साथ संपरत स्थापित होता है अब देखिए हम एक साथ हजारों लोगों के साथ इसमें बात कर सकते हैं यह इसकी अच्छी बात है समस्त प्रापत को के लिए संदेश समान रूप से कुला रहता है यानि कि जो हम एक व्यक्ति को संदेश दे रहे हैं वही संदेश हजारों लोगों के साथ हम एक साथ पहुंचा सकते हैं संदेश माध्यम के मदद से संदेश का संप्रेशन किया जाता है अब देखिए इसमें कोई हमारे पास का है इसमें और भी काफी तरह की बात वहां पढ़ सकते हैं आगे हैं हमारे पास दोस्तों चैनल के अधार पर अब देखिए मीडियुम जो है उसके अधार पर किस तरह का संचार हो सकता है उसके टाइप की बात करते हैं एक होता साब्दिक एक होता आय साब्दिक ये जो है जैसा कि हमें सब्द से ही पता चल रहा है कि जिसके अंदर सब्दों का यूज किया गया हो यानि कि वर्वल कम्यूकेशन सब्दों का यूज करके कोई हम कम्यूकेशन करते तो उसे हम कहते हैं वरवल कम्यूकेशन यानि कि साब्दिक संचार कहते हैं अगर उसे सब्द नहीं आते बोलना नहीं आता तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो चीज और इसी तरीके से अगर हम किसी दूसरी country में चले जाए वहां कि हमें भासा नहीं आती तो हमारे लिए verbal communication करना मुश्किल हो सकता है इसलिए इसे थोड़ा जटिल कहा गया है तो यही चीज़ आप ध्यान में रखना कि इन में से पूर सकते कि निमनलेखित में से कौन सा जटिल communication है वरवल या नोन वरवल अब नोन वरवल क्या होता है नोन वरवल के इंदर हम किसी को इसारा करके समझा सकते हैं ठीक है और इसके अंदर देखते हैं दोस्तों कि साबदिक संचार कि अंदर मुख्य रूप से कौन-कौन से आते हैं अब देखिए साबदिक संचार जब हम सब्दों का यूज़ करने एक होता है मोखिक संचार मोखिक संचार यानि कि बोल के जैसे मैं आपको बोल के बात कर रहा हूँ और जैसे कि मोखिक यानि कि बोल के जो संचार करते हैं सब्दों के दवरा उसे हम कहते हैं मोखिक संचार कहते हैं और इसके लिए यह कोई जरूरी नहीं है दोस्तों कि हमें सिक्सिया आना जरूरी है कोई जरूरी नहीं है क्योंकि हमने जैसे बड़े बुज़ुर्ग देखे वो लोग सि सब्दों का यूज़ करके बहुत अच्छे से कम्निकेशन कर लेते हैं अब देखिए एक मिनिटर की इसके अंदर क्या है और चीजे मापको बताऊं कि संचार की इस प्रक्रिया दवरा संचार के मद्धे समाद स्थापित होता है और इसी क्या कहा गया है दोस्तों मोखिक सब् संचार संदे स्वहान की सरवस्रेष्ट कला है अब यह देखिए जो बोल की संचार किया जाता है इससे बहुत अच्छा संचार स्थापित कर शकते हैं अब देखिए किसी के बोलने का लहज़ा बहुत अच्छा है और हम उसके बोलने के दवारा ही काफिक प्रवावित हो ज हो गया प्रेस कॉन्फरेंस हो गई परदर्शन हो गया भासन हो गया वाद विवाद हो गया तो यह सभी चीजे क्या है दोस्तों यह हमारे मोखिक संचार के साधर हम कह सकते हैं मुख्य communication कर सकते हैं यानि कि बोल के अब देखे बोलने से बहुत कुछ समझ में आ जाता है अब कोई हम इसारा करे हो सकता है वो इसारा किसी को समझ में ना आए तो इससे क्या होता कि बोलने से बहुत अच्छे से समझ में आ सकता है तुरूटिया होने की कम संभावना अब जब हम बोलते हैं तो उसमें गलतिया होने की बहुत कम संभावना होते हैं समय की बचत अब हम बोल के बहुत कम समय में बहुत अच्छी बात बता सकते हैं तो यहाँ पर अब काफी तरह ले सकते हैं बोलके और अगला दोस्तों वर्बल कबनी के इंदर ही हमारा लिखित संचार अब देखे सब्दों की बात चल रही है यहां पर सब्द बोलके भी हो सकते हैं अब यहां पर हम बात करते कि यह देखे मोखिक संचार में यह तो जैसे हमने पहले मोखिक की बात की मैं आपको नॉर्मल बता देता हूं क्या होता है लिखित संचार के अंदर क्या होता है कि हम जैसे कि कोई लेटर लिखके किसी को बाद बताते को नोट्स लिखके बताते किसी को मैसिज टाइप करके या इमेल टाइप करके यानि कि टाइपिंग करके लिखित में किसी दूसरी को संदेश देना क्या कहलाता है लिखित संचार यानि की written communication को कहलाता है ठीक है साइद मेरे को उसमें ज्यादा समझाने की जोड़त नहीं आप समझ जाओगे और लिखित संचार के माध्यम क्या क्या हो सकते दोस्तों सूचना पट यानि की नोटिस बोर्ड हो सकता है समाचार बुलिटेन हो सकते है print media हो सकती है नियम पुस्तिका हो सकती है कारलिया आदिश हो सकते है पत्तर फोम पुस्त के यानि की काफी तरह के माध्यम हो सकते है लिखित संचार के लिए books वगिरा हो सकती है ठीक है तो काफी चीजे इसके इंदर आ सकती है और अब देखे लिखित संचार की विशेशता ये भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं मोखिक संचार की तुलना में अधिक विशेशनी है अब ये चीज हमें समझना जरूरी है दोस्तों देखी अगर हम किसी को ये कह दे भई जैसे बहुत सारी बाते चलते हैं कि मैंने उस दिन तेरे को ये बात कही थी तू आज जूठ बोल रहा है इस तरीके से हम यानि की कोई बात कह देते हैं कहने से उसका प्रूफ नहीं होता लेकिन जब हम किसी को लिखित में कोई चीज देते हैं तो वो प्रूफ ज्यादा मानने होता है तो इसलिए कहा जाता है दोस्तों मोखिक संचार की तुलना में लिखित संचार जो होता है वो बहुत विश्यूस में होता ह और आपने देखा होगा कि जितने भी ओफिशिल वर्क होते हैं वो लिखित में होते हैं रिटन होते हैं रिटन क्यों होते हैं ताकि उनको एक पर आगे कोई एविडेंस के रूप में यूज किया जा सके ठीक है सबूत के रूप में भविश्य में साक्षे और संदरवों के र रख सकते वो चीज़ अलग है लेकिन अगर अकोई पुस्तक रख दी तो कोई दिक्कत नहीं है और उसका जरूरी नहीं है कि जब हम भेज रहें तभी वो हो तो ये कुछ-कुछ इसकी विशेशता है दोस्तों और आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास non-verbal communication यानि कि अब बाताती ऐसाब्दिक संचार यानि कि जिसमें सब्दों का यूज ना करें उसे हम कहते हैं आए साब्दिक संचार यानि कि नौन-verbal communication अब देखें संचार केवल साब्दिक ही नहीं बलकि एसाब्दिक भी होता है वही बात आते कि जो हम communication करते हैं वह ऐसी बात नहीं कि केवल और केवल सब्दों के दवरा किया जाता है नहीं वह हम हाव भाव आवाव उसके पास सब्द नहीं होते हैं उसके बाद क्या होती है उसके पास क्या होती है फिलिंग होते हैं हाव भाव होते हैं ठीक है अब देखें आवाज का उतार चड़ाओ सरीर की मुद्रा यानि कि जो व्यक्ति बोल नहीं सकते तो वो क्या करते हैं कि हाथों का इसारा करके अ में अपने अध्यन के दुरान पाया कि मानो 55 परतिसत संचार ऐसाबदिक 38 परतिसत सेस और 7 परतिसत सब्दों में यूज करता है यहाँ पी यह चीज आप देख सकते हैं वैसे इतनी ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है अब देखिए ऐसाबदिक संचार के प्रमुख माध्यम कौन कौन से हो सकते हैं अब सबसे पहला आता है दोस्तों सारीरिक मुद्रा यानि की बोडी लेंग्वेज अब देखिए बोडी लेंग्वेज के दवरा हम बहुत कुछ बहुत कुछ बात समझा सकते जैसे अभी मैं भी आपको बता रहा हूं तो हाथों का इस्तिमाल कर रह लैंता है और अगे दोस्तों वेस भी अब देखिया वेस भूसा यानि कि हमारे बाता है पहां भासे हमता है उससे काफी हद तक हम कहे सकते की उसका Masシルク हो सकता है और आगे हम देखते हैं प्लेज को की ठीश की हे दिए अब देखिए जो हमारा दोस्त होगा कि कै से बात करेंगे कैसे मिलेंगे और एक अजनवी होगा तो उसको हम किस तरीके से पकड़ेंगे उसकी बाह को उसके हाथ को और जो हमारा दोस्त होगा उसको हम अलग तरीके से पकड़ेंगे तो यानि कि टच के दवारा भी हमें पता चलता है कि जो अगला दोस्त है वो हमारा मित् परकट होता है उपरोक्त के अलावा संपर्क व्यक्ति का परभाव आदेवी एसाफदिक संचार के अव्यव है अब देखिए वही बात आ रही है कि जो हमारा मित्र होगा मित्र से हम बहुत अच्छे से मिलेंगे तो उससे हमें क्या पता चलेगा कि ये दोनों काफी एक दूस उसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं और आगे देखते दोस्तों आगे हमारे पास काइनसिज अब यह देखिए इसमें से कोशन पहले आ चुके दोस्तों एक से दो बार कोशन आ चुके ये आप ध्यान में रख लेना यह गैर मोकी कि या गैर साब्दिक संचार का ही एक र अध्यान के रूप में प्रिभासित किया जाता है यान कि इसको बोडी मेंगवेज के रूप में प्रभासित कर सकते हैं अब देखे इसके फिकें तर नंदर क स्रिर की भासा कहा जा सकते हैं अब सरीर है हमारा सरीर से हम काफी तरह से एक्स्प्रेशन कर सकते हैं जैसे कि गुस्षे में होते हैं तो हम अलग तरीके से भाव बनाते हैं और जब हम किसी को इसारा करना हो तो हम आँखों का उप्योब करते हैं तो उन सभी चीजों को यानि कि जिसके अंदर बोड ग्राइता तक पहुंचता है उसमें कुछ अंतर रहता ही है अब देखिए जो बात हम समझाना चाह रहे हैं यह जरूरी नहीं है कि अगले के पास वही बात पहुंची हो रहो सकता है वो उसमें कुछ मिस अंडरस्टेंडिंग होगी हो वो कुछ गलत तरीके से उसने बात को ले लिया हो कुछ गलत मतलब निकाल लिया हो सभी ऐसाब्दिक संकेत जैसे बात कहने का लहजा चेहरे की अभीव्यक्ति आदी अर्थ को वांचित सतर से अच्छे धंग से भी पहुंच सकते हैं और अगला सोचेगा कि नहीं है मेरे को बात बताना नहीं चाहरा है इसकी तो मजबूर है यानि कि उसको एक गलत कम्मिनिकेशन गया है तो जो चहरे के हावभाव है यह सारे चीज़े यह वैवधान डाल सकते हैं हमारे कम्मिनिकेशन के अंदर ठीक है तो मैटा सब्द को हम एक यानि कि आंत्रिक जो होता है इंटरनल कम्मिकेशन होता है उसे क्या कहते हैं मैटा कम्मिकेशन कहते हैं जिससे हमारा जो है कम्मिकेशन प्रभावित होता हो जैसे हमने यह बात के कि चहरा है चहरे के हाओ भाव है उनसे हमारा जो कम्मिकेशन है वो गलत हो सकता है और आगे द से भी हमारा यह पता चलता है कि जो व्यक्ति है वो कि सभाव का व्यक्ति है अगर हम बहुत आराम से बात करें तो पता चलेगा कि जो व्यक्ति है वो बहुत ठंडे सभाव का है और अगर जल्दी जल्दी बात करें तो उससे क्या होगा कि हमारा व्यक्ति तो अलग तरीके से नजर आएगा यानकि जब हम communication कर रहे तो उसके अंदर सवर का उतार चड़ाओ जो होता है उसे हम क्या कहता है संचार कहते हैं और आगे आता है दोस्तों ऑक्यूलीसिज के अंदर क्या होता है दोस्तों संचार में नेतर पल्कों का प्रयोग करना अब देखिए जब हम communication करते हैं तो उसके दवरा आखों के दवरा जो communication किया जाता है उसे हम कहते हैं और आगे दोस्तों अब देखिए प्रोक्षिमिस का मतलब मैं बदाता हूं सथान का उप्योग यदि कोई व्यक्ति परधान मंत्री के निकट वाले कुछी पर बैठा हो तो इसका क्या अभिप्राय है अब देखिए सथान से अभिप्राय मैं बदाता हूं कि अगर कोई बह बहुत बड़ा आदमी वह बैठ सकता है या फिर उनके जान पहचान का अदमी बैठ सकता है अब बिल्कुल जो नॉर्मल निसान है वो उनके पास जाकिन नहीं बैठेगा तो इससे हमें उन दोनों के संबंद के बारे में पता चलता है तो इसे हम क्या कहते है प्रोक्सिमिस communication कहते है आगे दोस्तों haptics अब haptics होता है जो touch के दवारा जो communication होता है उसे हम कहते है अब इसके बारे में मैंने आपको पहले बताये कि जैसे कि हमारा मित्र है उसको हम किस तरीके से बात करेंगे और एक चीज और मैं बताऊं की एक touch होता है bad touch और good touch होता है जो आप लोग बच्चे को एकदम पता चल जाता है कि यह जो व्यक्ति मेरे को टच कर रहा है किस सभाव से यह तच कर रहा है और हमें भी पता चल जाता है तो इसी हम क्या कहते हैं है और आगे दोस्तों अब्जेक्टिक अब देखें संचार में वस्तु आदी का प्रयोग करना किसी वस्तु की और इंगित करना इती आदी अब देखें हम संचार के अंदर किसी वस्तु की तरफ इसारा करके कहते कि वो देख वो चीज उस जैसी यानि कि किसी वस्तु की तरफ इसारा करके कोई कम्निकेशन किया जा अब देखी क्रोनिमिक्स के अंदर क्या होता है कि जब हम समय का यूज करें यानि कि क्या होता है कि कोई बात किस समय पे कहनी है ये कई लोगों के अंदर खासियत होते हैं उनको पता होता है कि कौन सी बात कब कहनी है कब नहीं कहनी और वो बहुत अच्छे तरीके से कम्मिनिक कहते हैं और आगे दोस्तों और फैस्टिक कम्निकेशन अब देखी गंद के दवारा जो कम्निकेशन किया जाता है जैसे सुगंद आ रही है तो उस जो कम्निकेशन होता है उसे हम कहते है और फैस्टिक कम्निकेशन कहा जाता है गंद महक आदि का प्रयोग यदि कोई इत्र यह तो बड़ा फैसन वाला आदम है और किसी में से अगर गंदी बदबु आ रही है तो हम यह कहेंगे कि यार यह वेक्ट तो बड़ा खराब है यह तो यह नहाता भी नहीं तो बड़ा गंदा है ठीक है तो इस तरीके से गंद के दवारा दवारा जो या फिर महक के दवारा के लिए क्या है और वह सवादिष्ट है तो हम कहेंगे यार बहुत अच्छा खाना है यह दो बहुत अच्छा इंसान इतना बड़िया खाना बनाया है यानि कि हमारी उसके बारे में एक राय बनगी एक कमनिकेशन स्थापित हो गया ठीक है तो यह दोस्तों यह जो 16 टाइम इन में से एक कोशन आने की बहुत ज्यादा संभावना है और अगर आप यह पीडिएफ लेना चाहे तो दोस्तों आप ले सकते हैं इसके लिए आप हमारा पेड़ ग्रूप जोइन कर सकते हैं उसका लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और नहीं पर लड़ाई हो रही हो या कुछ हो रहा हो तो उसके अंदर हम विश्वास ही होगे किसे मानेंगे तो उसके अंदर हम जिसके चहरे के हाव भाव से हम पता कर सकते कि कौन जोट बोल रहा है और कौन गलत बोल रहा हम कहते ना कई वर हम अगले इंसान को देखके बता देते वही हम बता सकते हैं यह जोट बोल रहा है गलत बोल रहा है इसका तो चहरा ही बता रहा है तो उस दुरान क्या होता कि ऐस आप देख संचार काफी विश्वसन यह माना जाता है और इसमें और भी कई सारी बाते दिये दोस्तों वह आप पढ़ सकते हैं और आगे दोस्तों उदेश्य और सेली के अधार पर संचार का वर्गी करण अब देखिए उदेश्य के अधार पर फॉर्मल कम्निकेशन होता है एक और एक होता है इनफॉर्मल कम्निकेशन अब देखिए फॉर्मल कम्निकेशन के अंदर क्या होता है जैसे कि ओफिस वेगरा म उसके नियम कानुन होते हैं ठीक है तो उसे हम कहते हैं formal उपचारिक communication कहते हैं जैसे teacher और एक बच्चे के बीच में होता है और उनके अंदर यह क्या होता कि एक rule regulation और एक सब्भे तरीके से जो संचार किया जाता है उसे हम क्या कहते है formal communication कहते हैं अब देखे जैसे कि एक छोटा करमचारी है वो अपने बोश से बात करेगा तो point to point बात करेगा फालतु कि कोई बात नहीं करेगा तो उसे में क्या कहेंगे formal communication कहेंगे ठीक है और आगे हम देखते दोस्तों कि इनके अंदर formal communication के काफी तरह के लाभ है यह आप पढ़ सकते दोस्तों अगर यह सारी चीज़े हम पढ़ेंगे तो हमारी जो वीडियो वो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी और आगे दोस्तों हमारे पास informal communication अब देखे informal communication के अंदर कोई rule regulation नहीं होता और कोई respect वगरा कुछ भी नहीं होता उसके हमारी मर्जी होते कि हमें किस तरह से communication करना है अब देखे जब जो दोस्त आपस में बात कर रहे तो एक दूसरे को गाले भी निकाल सकते मजाख भी कर सकते कैसे भी बात कर सकते तो उसे हम क्या कहेंगे informal communication कहेंगे ठीक है और इसके अंदर भी काफी आगे है हमारे पास दिशा की अधार पर किस तरह से communication होता हमारा एक होता होता है और एक होता है होरिजेंटल वर्टिकल होता है उपर से लेके नीचे तक नईचे तक कैशी होता है जैसे उपर बोश बैठ है उसे कोई नियम bio कि उससे पूरी कंपनी में लागू करना तो बोस क्या करेगा अपने नीचे से नीचे जो व्यक्ति उसको बात बताएगा नीचे वाला फिर अपने नीचे से बताएगा और उससे नीचे वाला फिर उससे नीचे बताएगा यानि कि ऊपर से नीचे की तरफ जो संचार होता है उसे हम कहते हैं communication कहते हैं और यह मूल रूप से अपचारिक संचार में होता है यानि कि जो हमारी संस्थाय वगरा होती है office वगरा होते हैं उर्गनाइजेशन जो होते हैं उनके अंदर इस तरीके से होता है कि कोई नियम वगरा होते हैं वो उपर से बनते हैं धेरे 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 निचे आते हैं ठीक है यानिकी एक एक स्टेड़ करके चीज पहुंचा ही जाता है और होगर्वेंट डावकारा होता है है इस त्परीके से समानते होता है कि समाने तो क्हेंगे मैं जैसे कि दो teacher बात कर लें आपस में या दो clerk बात कर लें यानि कि अपनी position के अनुशार दूसरे आदमी से बात करना वो क्या कहलाता है horizontal communication कहलाता है ठीक है और आगे दोस्तों तिरीक संचार तिरीक संचार के अंदर जैसे कि तिरीक यानि कि तिरचा संचार तिरचा संचार के अंदर क्या होता है दोस्तों की एक हो सकता है बोस डायरेक्टली जो निम्न सतर का यानि की जो एम्पलोई है उससे बात कर रहा है डायरेक्टली तो उसे हम क्या कहेंगे तीरी एक संचार कहेंगे ठीक है और अगर एक कलरक कलरक से बात कर रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे तो दोस्तों यह हमारे मुख्य रूप से कम्मुनिकेशन के टाइप है अब इसके अंदर एक और हमारा इंपोर्टेंट टाइप ऑफ कम्मुनिकेशन बच गया दोस्तों वह इस नोट में मैं लिखना भोल गया लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूं वह हता हमारा ग्रैप वाइन कम्मुनिकेशन होता है अब देखिए ग्रैप वाइन कम्मुनिकेशन का मतलब क्या होता है जैसे हमारा अंगूर का गुच्छा होता है ठीक है तो उसके अंदर क्या होता है कि एक अंगूर यहां पे एक यहां पे है एक यहां पे एक यहां पे एक यहां पे एक इनसान ने फिर इस इनसान को बता दी और इस इसी इनसान ने फिर इसको बता दी इसने फिर आगे बता दी इसने फिर ऐसे बता दी ऐसे बता दी यानि कि एक गुच्छे के रूप में कम्यूकेशन होता हो ना उसे हम क्या कहते हैं ग्रैप वाइन कम्यूकेशन कहते हैं इसे य बिखरा हुआ जो कम्मिकेशन है कभी किसी के पास बात चलीगी कभी किसी के पास कभी किसी के पास चलीगी तो उसे हम क्या कहते हैं ग्रैप वाइन कम्मिकेशन कहते हैं इसमें से पहले कोश्चन आ चुका है कि ग्रैप वाइन कम्मिकेशन है इसके अंदर क्या होता है कि यह इ वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक किजिए कमेंट कीजिए शेर कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन जरोड दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो उसको सानी से देख सके हैं